एक घर में खुशी की लहर दौड़ जाती है जब उस घर में पढ़ी लिखी नौकरी करने वाली दुल्हन आ जाती है। उसके बाद बड़े आराम से वो नौकरी करने लगती है और धीरे धीरे घर परिवार का गुजारा ऐसे ही चलता रहता है। जो लड़का होता है वो पढ़ा लिखा तो होता है, लेकिन उसे नौकरी नहीं मिल पाती। एक दिन का वाक्य होता है जब उस लड़के का दोस्त एक होटल के अंदर जाता है और वहाँ पर एक लड़की उसके सामने परोसी जाती है। जब उस लड़की को वो दोस्त देखता है तो एकदम से टूट जाता है और दौड़ा दौड़ा अपने दोस्त के पास आता है और उससे कहने लगता है कि तेरी दुल्हन नौकरी नहीं करती, वो तो होटल में गैर कानूनी काम करती है। अब यह सब मामला जब पति सुनता है, पति जब अपनी दुल्हन से इस बारे में बातचीत करता है तो होता है वहां पर एक बहुत बड़ा कांड। दोस्तों, आप भी सुनोगे तो आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी, उस दूल्हे की मौत हो जाती है। आइए दोस्तों, जानते हैं पूरा मामला क्या था। नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं APH NEWS Rahul Rawat के साथ। तो दोस्तों, आज की जो मैं हकीकत की घटना आपको बताने जा रहा हूं उत्तर प्रदेश के gorakhpur की है। यहाँ पर विनोद शर्मा नाम का एक लड़का जिसकी उम्र होती है 26 साल, वो अपने माता-पिता और अपने छोटे भाई के साथ बड़े आराम से रहता है। वो अपनी पढ़ाई लिखाई पूरी करने के बाद जॉब की तलाश में होता है, लेकिन उसे जॉब नहीं मिल पाती। इधर जो घर वाले होते हैं उसकी शादी के लिए लड़की ढूंढने की कोशिश करते हैं। एक लड़की उन्हें पसंद आ जाती है जो कि एक प्राइवेट नौकरी करती है और उससे घर वाले बातचीत करते हैं और उसकी शादी तय कर दी जाती है। एक निश्चित डेट पर उन दोनों की शादी कर दी जाती है। लड़की का नाम आशा देवी होता है और जिसकी उम्र 24 साल होती है। अब घर वाले बहुत ही ज़्यादा खुशी होते हैं कि घर में पढ़ी लिखी बहू आ रही है और वो भी नौकरी के साथ। अब घर वालों की जो चिंता थी कि बेटे को नौकरी ना मिल रही थी, वो चिंता कहीं तक दूर हो जाती है और घर वाले शादी करके दुल्हन को अपने घर ले आते हैं। धीरे धीरे समय बीतता रहता है। अब वो लड़की डेली नौकरी पर जाती है और शाम को अपने घर आ जाया करती है। लगभग डेढ़ से दो साल का समय बीत जाता है, फिर भी उस लड़के को नौकरी नहीं मिल पाती है। इधर अब उनकी आपस में लड़ाइयाँ होने लगती हैं। जो पत्नी होती है वो अपने पति से काफ़ी बार कहती है कि तुम घर पर ही पड़े रहते हो, तुम्हें कितनी बार कहा है कि तुम नौकरी करने के लिए जाओ, लेकिन तुम्हें तो ऐसी आदत पड़ चुकी है कि तुम नौकरी करना ही नहीं चाहते, तुम तो मेरे पैसे पर ही मौज मस्ती करना चाहते हो। एक दिन का वाक्य होता है जब उन दोनों की आपस में लड़ाई हो जाती है। जो आशा देवी होती है घर से पूरे क्रोध में जाती है, ना तो अपने साथ में खाना लेकर जाती है, वो ऐसे ही चली जाती है और रास्ते में जाकर एक होटल पड़ता है, होटल से अपने लिए खाना पैक करवा लेती है। अब जिस लड़के से वो खाना पैक करवाती है उस लड़के का नाम होता है अनूप अब अनूप और उस आशा देवी की धीरे धीरे नज़दीकियां बढ़ने लगती हैं। एक दूसरे से वो अपना नंबर ट्रांसफ़र कर लेते हैं, एक दूसरे के साथ बातचीत करने लगते हैं। अब जब भी आशा देवी की लड़ाई उसके पति के साथ होती है तब भी वो होटल से खाना लेने के लिए चली जाती है और धीरे धीरे करके उन दोनों के बीच में इतना प्यार बढ़ जाता है। जो अनूप होटल का कर्मचारी होता है अब उससे कहने लगता है कि तुम सुबह यहीं से डेली आया करो और यहीं से खाना ले जाया करो। धीरे धीरे उनकी नज़दीकियां इस कदर बढ़ने लगती हैं, वो एक दूसरे के साथ संबंध बनाने लगते हैं। यह सब मामला काफ़ी दिन तक चलता रहता है। कुछ गांव के ही लोग, जो पति होता है विनोद शर्मा, उसको बताते हैं कि तेरी पत्नी तो इस तरह होटलों में जाती है, वो तो कंपनी में नहीं जाती, वो होटलों में ही जाती है। लेकिन पति भी उस पर विश्वास नहीं करता। फिर पति उससे कहने लगता है कि तुम इस तरह से होटलों में क्यों जाती हो। पत्नी अपने पति से कहती है कि मैं होटलों में नहीं जाती, कभी जब भी वहाँ से खाना लेकर जाती हूँ। लेकिन वो पत्नी होटलों में जाती है और जाकर उस लड़के के साथ संबंध बनाती है। जैसे ही समय धीरे धीरे आगे बढ़ता है, जो अनूप होता है उससे कहने लगता है कि तुम्हें प्राइवेट नौकरी में कितना पैसा मिलता है, तुम तो वहाँ बेकार की जाकर अपना समय खराब करती हो, तुम यहीं पर आ जाया करो, मैं यहीं पर तुम्हारे लिए क्लाइंट बुला दिया करूँगा और यहीं पर तुम्हें बहुत सारे पैसे मिलने लगेंगे। धीरे धीरे जब ऐसे ही समय बीतता है तो जो लड़की होती है आशा देवी इस सब के लिए तैयार हो जाती है और बहुत सारा पैसा वहाँ से कमाने लगती है। एक दिन का वाक्य होता है जब विनोद शर्मा का एक दोस्त जो कि अय्याश टाइप का होता है वो उस होटल में पहुंच जाता है और वहां जाकर जब वो लड़की की डिमांड करता है तो वही लड़की उसके सामने परोस दी जाती है। जब उस लड़की को वो देखता है तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती हैं और तुरंत ही वो भागा भागा अपने दोस्त विनोद शर्मा के पास आता है और उससे कहने लगता है कि तुम्हारी पत्नी तो होटल में अवैध धंधों में है, वो तो गलत काम करती है। अब विनोद शर्मा भी ये सब बातें सुनकर एकदम से टूट जाता है, उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। पत्नी आशा देवी घर के अंदर वापस आती है तो पति उससे लड़ाई झगड़ा करने लगता है और उससे कहने लगता है कि तूने हमें कहीं का नहीं छोड़ा, तूने तो हमारी बदनामी कर रखी है, तू तो होटलों में जाती है, तू तो बहुत ही गलत औरत है। अब आशा देवी कहने लगती है कि तुम कमाने लायक तो हो नहीं, तुम्हारे जो खर्चे हैं डे बाय डे बढ़ते जा रहे हैं, मैं अब करूं तो क्या करूं, तुम्हारे खर्चे भी मुझे पालने हैं तो और अपने भी खर्चे मुझे देखने हैं, उसके लिए मेरी नौकरी से मेरी पूर्ति नहीं होती, इसलिए मैं ये सब करती हूँ। रात को उन दोनों के बीच में बहुत ही ज़बरदस्त लड़ाई होती है। उसके बाद जब पति सो जाता है तो पत्नी अपने बॉयफ्रेंड अनूप के पास फ़ोन करती है और उससे कहती है कि अब हमारे पति को रास्ते से हटाना होगा, क्योंकि अब उसे सब कुछ पता चल चुका है, अब हम इस तरह से नहीं जी सकते। फिर जो अनूप होता है उससे कहता है कि कल सुबह तुम इसे होटल में कुछ सामान लेने के लिए भेज दो, उसके बाद मेरा काम है, मैं सब कुछ देख लूँगा। उसके बाद सुबह होते ही पत्नी अपने पति पर मेहरबान हो जाती है, जो रात को उसके साथ में लड़ाई कर रही थी, सुबह सुबह उसके पैर पकड़ लेती है और उससे कहने लगती है कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दो, मैं अब ऐसा काम नहीं करूंगी, मैं दोबारा ऐसे नहीं जाऊंगी। लेकिन आज हम पार्टी मनाना चाहते हैं, आज हम इसका सेलिब्रेशन करना चाहते हैं, उसलिए तुम उस होटल में जाओ और वहाँ से कुछ चिकन लेकर आ जाओ। अब पति भी राजी हो जाता है और चिकन लेने के लिए होटल में चला जाता है। जैसे ही वो होटल के अंदर पहुंचता है, वहां पर पहले ही अनूप घात लगाकर बैठा होता है। वो अपने साथ एक अपने दोस्त को भी ले लेता है जिसका नाम हितेश होता है। फिर दोनों मिलकर उसे कमरे के अंदर ले जाते हैं और वहां पर जो मीट काटने वाले चाकू होते हैं उनसे उसके ऊपर ताबड़तोड़ वार कर दिया जाता है। वहीं पर उसे मौत की नींद सुला दिया जाता है। और जैसे ही रात होती है, रात को बाइक पर रखकर उसे जंगलों में जाकर फेंक दिया जाता है। जैसे ही अगला दिन आता है, पुलिस वहां पर पहुंच जाती है। पुलिस जब पूरा मामला देखती है तो उस व्यक्ति की पहचान के लिए लोगों को बुलाती है। तो जब पता चलता है कि ये तो विनोद शर्मा है। जब विनोद शर्मा के घर वालों को पता चलता है तो विनोद शर्मा के घर वाले भी टूट जाते हैं और दहाड़ दहाड़ कर रोने लगते हैं। जब विनोद का छोटा भाई ये सब मामला देखता है तो विनोद के छोटा भाई पुलिस से तुरंत ही कहता है कि इस सब के पीछे मेरी भाभी का हाथ है, वो तरह तरह के होटलों में जाया करती है और उसका अवैध संबंध किसी और के साथ भी है। एकदम से पुलिस हरकत में आ जाती है और तुरंत ही आशा देवी के घर पहुंच जाती है और उसे अपनी गिरफ्त में ले लेती है। गिरफ्त में लेने के बाद जब उससे पूछताछ करती है तो पहले आशा देवी कुछ बताने के मूड में नहीं होती, लेकिन पुलिस का जो रवैया होता है, पुलिस का जो जोर दबाव होता है, तुरंत ही आशा को टूटने के लिए मजबूर कर देता है और आशा तुरंत ही सब कुछ तोते की तरह बताने लगती है। वो कहने लगती है कि साहब, मेरे अवैध संबंध एक होटल के कर्मचारी के साथ थे। अब इस सब के बारे में मेरे पति को पता चल चुका था। अब मैं चाहती थी कि मैं अपना जीवन अच्छे से जीऊं, क्योंकि मेरा पति ना तो कमाता था ना ही कुछ करता था, घर पर रहकर मेरे पैसों से ही मौज मस्ती किया करता था। अब मैं उसे रास्ते से हटाना चाहती थी, इसलिए मैंने अपने बॉयफ्रेंड अनूप को इस सब के बारे में बताया और अनूप ने उसे होटल में बुलाकर उसको मौत की नींद सुला दिया। अब ये सब मामला जब गांव वाले भी सुन रहे होते हैं, आसपास के लोग भी सुन रहे होते हैं, उनके पैरों तले भी जमीन खिसक जाती है। पुलिस तुरंत ही हरकत में आ जाती है और जो अनूप होता है उसको भी गिरफ्तार कर लेती है और उसके दोस्त जो हितेश होता है उसको भी गिरफ्तार कर लेती है। तीनों की गिरफ्तारी करने के बाद उन्हें जेल में भेज दिया जाता है, उन पर तमाम धाराएं लगा दी जाती हैं। लेकिन यहाँ पर बहुत बड़ा सवाल, अगर पत्नी कमाने जाती है तो उसका ये मतलब होता है क्या वो अपने पति को रास्ते से हटा देगी, या अगर पत्नियां कमाकर अपने पति का पेट भरती हैं, अपने परिवार का पेट भरती हैं, तो वो इस तरह से इतने बड़े क्राइम को अंजाम देने की आज़ादी उन्हें कौन देता है? ना तो हमारा कानून इस तरह की आज़ादी देता है और ना ही हमारा समाज इस तरह की आज़ादी किसी को देता है कि वो किसी को रास्ते से हटा दे। यहाँ पर पत्नी ने बहुत ही गलत काम किया, जिसकी वजह से आज वो सदा सदा के लिए जेल में चली जाती है और जो उसके घर परिवार उसके पीछे रह जाते हैं वो उसके पीछे ही रह जाते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप क्या कहना चाहते हैं? यहाँ पर जो पत्नी ने किया क्या सही था या गलत था? आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, इस घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को बरगलाना, किसी को बहकाना, किसी पर किसी प्रकार का दबाव बनाना नहीं है। हमारा उद्देश्य बस यही है कि आप लोग जागरूक हों और ऐसे क्राइम के बारे में जानें जो डे बाय डे हमारे समाज में बढ़ते जा रहे हैं। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं किसी नए मोड़ के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, अपने परिवार का ख्याल रखें, सतर्क रहें, सावधान रहें और ऐसे क्राइम को अपने आसपास ना होने दें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।